आज 18 दिन हो चुके हैं इस युद के जारी हुए और युक्रेन लगातार दावा कर रहा है कि वो रूसी सेना को नुक्सान पहुचा रहा है खेरसन में रूसी फॉच पर पलटवार का दावा युक्रेन द्वारा किया गया है खेरसन में दो रूसी हेलिकॉप्टर मार गिराए गए ये दावा यूक्रेन द्वारा किया गया है खेरसन में रूसी फॉच पर पलटवार और एक बड़ा दावा यूक्रेन द्वारा किया गया है रूस और उक्रेन के विजार यूद का आज अठारवा दिन उक्रेन का दावा है कि उसने खेरसन में दो रूसी हेलिकॉप्ट्रों को मार के रहा है एक रूसी पाइलट जिंदा पकड़ा गया ये भी एक बढ़ा दावा उक्रेन देड़ा खेर्सन पर रूस ने किया था कबजे का दावा तो लगातार दावे भी हो रहे हैं दोनों देशों की तरफ से रूस का दावा खेर्सन पर कबजा किया गया लेकिन यूक्रेन अब ये दावा कर रहा है कि खेर्सन में रूसी फॉच पर वो पलटवार कर रहा है और पलटवार क परने की दावे युक्रेन द्वारा किये जा रहे हैं। परने की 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 द्वारा किये जा रहे हैं। खारकीव में चार ओर तबाही मची है। खारकीव में वारी रहे हैं। वोड़े वारी का रहे हैं। गुर्द